अगर मैं आपको कहूँ कि ये आज का जो हमारा सेशन है, इसकी जो स्लाइड्स हैं, इसका जो कंटेंट है, इसे प्रिपेयर करने के लिए मैं इससे पहले वाली रात पूरा जगह खूब सारी मैंने प्रिपरेशन करी, तो क्या आप मेरी इस बात पर यकीन कर सकते हो क्या? कमेंट सेक्शन में जरूर आंसर करिएगा। Hello students, welcome to SuperGrads, my name is Abhishek और आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आया हूं, क्योंकि एग्जामिनेशन का टाइम यहां पर आ चुका है और अब सब लोग इस तरीके के कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर सोचेंगे। दोस्तों के साथ ऐसा डिस्कशन यहाँ पर होता है कि मैं तो सुबह जल्दी उठकर पढ़ता हूँ, फिर एक बोलता है कि मैं देर रात तक पढ़ता हूँ, फिर एक जो है वो तेजस्वी बालक या बालिका होती है जो ये कहती है कि मैंने जो है वो पूरी रात यहाँ पर पढ़ाई करी है। तो आज का टॉपिक जो है वो उसी तेजस्वी बालक बालिका के जो यहाँ पर अचीवमेंट है उसके ऊपर बेस्ड है कि क्या आप बिना फीलिंग टायर्ड, मतलब आप बिना थके हुए क्या पूरी रात यहाँ पर पढ़ाई कर सकते हो? क्या पूरी रात पढ़ना जो है वो एक अच्छा ऑप्शन है या इसका कोई ऑल्टरनेट सॉल्यूशन है हमारे पास? इन्हीं सब चीजों को आज के इस सेशन में हम आंसर करने वाले हैं। सबसे पहले अगर आप देखोगे तो आपको एक बात ये ध्यान रखना है कि दिन है रात है, दिन में क्या काम करने हैं रात में क्या काम करने हैं, ये सब ऑलरेडी बहुत टाइम पीरियड से चला आ रहा है। तो हर चीज का जो है वो एक टाइम पीरियड होता है। सुबह आपको स्कूल जाना है, शाम को आना है, खेलने जाना है, रात में खाना खाना है, रेस्ट करना है, ये सब चीजें ऑलरेडी डिसाइडेड हैं। अगर मान लीजिए कि कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं, मुझे रात में जो है वो पढ़ने में ज्यादा अच्छा लगता है, दिन में मैं उठ नहीं पाता हूं। रीजन यही है, ऐसा नहीं होता है कि दिन में मुझे समझ में नहीं आता है, दिन में उठ नहीं पाते हैं इसीलिए ही रात में पढ़ने में अच्छा लगता है। सिंपल सी बात यह है। ऐसा कुछ नहीं है कि रात में पढ़ोगे दिन में पढ़ोगे तो एक जगह ज्यादा याद होगा एक जगह कम याद होगा, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों जगह पर आपको याद होगा। ये सिर्फ क्या है कि ये आपके, आप ये मान लीजिए कि अंतरात्मा की आवाज है कि जो सुबह आपको उठा पाएगी या नहीं उठा पाएगी, या रात में आपको जगा पाएगी या नहीं जगा पाएगी, दोनों जगह पर आपको सेम तरीके के रिजल्ट यहां पर मिल सकते हैं। लेकिन मैं आपको यहां पर क्या है कि साइंटिफिक जो है वो बातें यहां पर नहीं बताऊंगा, मैं आपको एक जनरल पर्पस यहां पर बता रहा हूं कि अगर मान लीजिए कि कोई कैंडिडेट है जो पूरी रात जग कर पढ़ना यहां पर शुरू करेगा, या वो ये सोचेगा कि मैं दिन में सोऊंगा, रात जो है वो पूरा मैं यहां पर पढ़ूंगा, अगले दिन भी पूरी रात यहां पर पढ़ाई करूंगा, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि साइंटिफिकली जो है वो यहां पर बिल्कुल प्रूव्ड है कि ज्यादा देर तक अगर आप चीजों को यहां पर पढ़ेंगे, ज्यादा देर में यहां पर पढ़ाई करेंगे, रात में आप पढ़ाई करेंगे, पूरी रात पढ़ाई करेंगे, तो आपके जो ब्रेन का कॉग्निटिव स्किल्स हैं, जो मेमोरी स्किल्स हैं, वो उतने इफेक्टिव तरीके से यहां पर काम नहीं करती हैं। मतलब इसमें क्या है कि हो सकता है कि जब आप फ्रेश मूड से यहां पर पढ़ाई करो तो किसी चीज को एक मिनट दो मिनट में यहां पर याद कर लो, लेकिन अगर आप बहुत ही स्ट्रेस तरीके से यहां पर पढ़ाई कर रहे हो, रात भर जग कर पढ़ाई कर रहे हो, है ना, ऐसे करके पढ़ाई कर रहे हो, तो बिल्कुल पॉसिबिलिटी है कि उसी एक दो मिनट की जगह पर आपको दस मिनट का टाइम यहां पर लग जाए। तो हमको ये ध्यान रखना है कि जब हमारा माइंड एकदम फ्रेश होता है तो हम चीजों को ज्यादा आसानी से ग्रेस्प कर पाते हैं एज कंपेयर टू जब हम लोग बहुत जगे हुए या बहुत स्ट्रेस आपको देखने को मिल रहा है। जैसे आपके सामने ना यहाँ पर क्या है कि आप ये मान लीजिए कि ये दो तरीके के स्टूडेंट्स हैं, है ना। अब आप ये देख लो कि आप इनमें से कौन हो। एक ऐसा देखने को मिलेगा जो रात भर जगा है, फिर उसके बाद वो पेपर देने गया, फिर उसको एक बात ये समझ में आएगी कि मैंने जो रात में पढ़ा था मैं सारी चीजें भूल गया। क्या ऐसा किसी के साथ हुआ है क्या कि एग्जामिनेशन के एक दिन पहले हमने चीजों को पढ़ी, एग्जामिनेशन में गए और हम उस पर्टिकुलर चीज को भूल गए? कुछ ऐसा हुआ है तो अपना एक्सपीरियंस जो है वो कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करिएगा, दूसरों के एक्सपीरियंस को भी पढ़िएगा। एक वो स्टूडेंट है जो प्रॉपर रेस्ट यहाँ पर ले रहा है, उसका एक टाइम टेबल है, उस टाइम टेबल के पीछे अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये हैप्पी तरीके से यहाँ पर पढ़ाई कर रहा है। तो अगर आप पूरी रात यहाँ पर पढ़ाई करोगे तो बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं है कि अगले दिन आप पढ़ाई कर पाओ, क्योंकि अगला पूरा दिन जो है वो सोने वाला लग जाएगा और रात में आपका मूड बनेगा पढ़ाई करने का नहीं बनेगा वो तो आप ही जानो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप रात में रेस्ट नहीं लेते हो, प्रॉपर रेस्ट नहीं लेते हो, तो आपका चेहरा कुछ ऐसा हो सकता है, आँखें लाल हो सकती हैं, आपके रिश्तेदार आपको ये कह सकते हैं कि लगता है खूब पढ़ाई कर रहे हो। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो हैप्पी तरीके से भी पढ़ाई की जा सकती है। और वो तो कहावत है ही कि अगर आप खुशी के साथ कोई काम करोगे तो उसका रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छा यहाँ पर आता है। फिर तीसरी बात अगर आप देखोगे तो कुछ नेचुरल तरीके की, सर ठीक है हम आपकी बात समझ गए, लेकिन हमें रात में ही पढ़ने में मजा आता है, तो क्या-क्या नेचुरल तरीके हैं जिनके थ्रू हम पूरी रात जगकर पढ़ाई कर सकते हैं या लेट नाइट तक हम यहाँ पर पढ़ाई कर सकते हैं। तो इसमें दो तीन चीजें। पहली बात, ठंडे पानी से जो है वो आप इस तरीके से अपना फेस है ना वॉश कर सकते हो। और अभी तो यहाँ पर क्या है कि ठंडी के महीने में जब आपका पेपर होता है तो उस टाइम पर तो जमीन पर ही बैठ जाओ आप, है ना, तो आपको ठंडी लगेगी तो आपका यहाँ पर क्या होगा कि नींद नहीं आएगी, रजाई मत ओढ़ो, है ना। तो ये सब चीजें हैं जो आपको हेल्प करेंगी। दूसरी बात अगर आप देखोगे ना तो रात में आप इस तरीके के फ्रूट्स यहाँ पर थोड़े से खा सकते हो। वैसे तो डॉक्टर्स वगैरह ये कहते हैं कि रात में फ्रूट नहीं खाने चाहिए, लेकिन आप इसका थोड़ा सा रस या थोड़ा सा जूस वगैरह कुछ यहाँ पर ले सकते हैं। सिट्रिक जो फ्रूट्स आपको देखने को मिलते हैं तो उससे आप रात में जगने में आपको हेल्प यहाँ पर होती है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो जो ये पिपरमिंट वाला सेंट यहाँ पर होता है ना, जो खुशबू यहाँ पर होती है, कई बार कुछ खुशबू इतनी अच्छी होती है कि उनको है ना देखकर या तो हम सो जाते हैं या तो हमारी नींद खुल जाती है। तो पिपरमिंट का जो सेंट है ना वो आपकी बिल्कुल हेल्प करेगा। अगर आप इसको अपने आसपास कोई प्लांट यहाँ पर लगा लेते हैं और इसका खुशबू अगर आपके सामने आ रहा है तो आपको जागने में बहुत हेल्प यहाँ पर होगी। तो ये नेचुरल तरीका है, है ना, ऐसे करके जो है वो नहीं जगना है। या कोई दवाइयाँ नहीं खानी है, है ना, कि आपने कोई वेब सीरीज देख ली थी उसमें आपको पता चल गया था कि ये दवाई खा लो तो पूरी रात में जग जाते, नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है। नेचुरल तरीके आपको ये देखने को मिलते हैं।
उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसे बहुत सारे लोग इग्नोर करते हैं, वो है फाइव मिनट नैप वाला जो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है। नैप मतलब छोटी स्लीप। कई सारे लोगों के साथ ऐसा होगा कि सर जाते तो हैं हम छोटी स्लीप के लिए, लेकिन वो कब दो घंटे तीन घंटे में कवर हो जाती है हमें पता ही नहीं चलता। तो पांच घंटे का जो नैप होता है, पावर नैप होता है, आप अलार्म लगा लीजिए दस मिनट, पांच मिनट नहीं तो दस मिनट कर लो, अलार्म लगा लो जोर से, है ना, कि अलार्म बजे और ऊपर से आपको ये थप्पड़ ऐसे मारने लग जाए और आपकी नींद खुल जाए। आप ये देखेंगे कि ये जो दस मिनट का पावर नैप है ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा एनर्जी लेकर आएगा। और इसके बाद आप अगर आप, आप focus करोगे तो फिर यहाँ पर क्या है कि चीजें आपके लिए बहुत यूजफुल यहाँ पर होने वाली। कई सारे लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि सर कैफीन हम ज्यादा यूज करें तो ज्यादा यूज करने से हर चीज का जो है, अगर आप ज्यादा यूज करोगे तो उसके हेल्थ में बहुत नेगेटिव इंपैक्ट यहाँ पर पड़ेगा। तो वो सब चीजें मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड नहीं करूंगा। तो पावर नैप जो है वो एक अच्छी स्ट्रेटेजी यहाँ पर हो सकती है। उसके बाद आप में से कितने लोग जब इस सेशन को देख रहे हैं, आप रियलाइज करो कि आप में से कितने लोग हैं जो डीप ब्रीदिंग यहाँ पर कर रहे हैं और कितने लोग हैं जो ऊपर ऊपर से ही ब्रीदिंग कर रहे हैं। डीप ब्रीदिंग का बहुत इंपॉर्टेंस होता है क्योंकि आप ऑक्सीजन को इंटेक करते हो, ज्यादा क्वांटिटी में होगी, उसका सर्कुलेशन आपकी बॉडी में बहुत अच्छा होगा और इसकी वजह से आप बहुत फ्रेश फील करोगे। लेकिन अगर ऑक्सीजन का इंटेक बहुत कम है तो पूरी बॉडी को वो अच्छी तरीके से सप्लाई नहीं हो पा रही है, है ना, तो लेजीनेस यहाँ पर होगा, है ना, आपका मन नहीं करेगा, आप इरिटेटेड यहाँ पर फील करोगे। तो आपको ये कोशिश करना है कि आप यहाँ पर क्या करो कि थोड़ा सा काम रहो, फोकस्ड यहाँ पर रहो और ब्रीदिंग एक्सरसाइज को आप यहाँ पर प्रैक्टिस करो, है ना। ज्यादा कुछ नहीं करना है, दिन में मतलब दो तीन बार अगर आपने दस-दस बार ब्रीदिंग यहाँ पर कर लिया तो उससे भी आपको अच्छा लगेगा और फिर आगे जो ये नंबर है वो आपको इंक्रीज होते हुए दिखाई देंगे। तो रात में पढ़ाई करने के दौरान भी ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज आपको अलर्ट रखने में बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाली है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो आपका जो पूरा का पूरा स्टडी स्पेस है ना, ये बहुत इक्विप यहाँ पर होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि कुछ लोग रात पे पढ़ाई कर रहे हैं, अब उनका सामान इधर उधर है, है ना, तो घर वाले डिस्टर्ब होंगे, आपको भी लगेगा कि यार इतनी मुश्किल से तो मैं पढ़ने बैठा हूं, अब यहाँ पर क्या है कि मुझे ये सामान भी लेकर लेने जाना है, वो सामान भी लेने जाना है। नहीं, ये सब नहीं करना है। हर चीज जो भी आपके लिए रिक्वायर्ड है, आपके लिए आपकी फेवरेट लाइट हो सकती है, है ना, जिसमें आपको पढ़ना अच्छा लग सकता है, कोई फेवरेट मोटिवेशनल कोट हो सकता है, कुछ अलग-अलग तरीके के जो यहाँ पर आपके इक्विपमेंट्स हैं वो देखने को मिल सकते हैं। ये सब चीजें आपको इक्विप यहाँ पर करनी पड़ेंगी। ये केवल दिन में आपको हेल्प नहीं करेगा, रात में भी अगर आप पढ़ाई करोगे तो वहां पर भी आपकी ये बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं। उसके बाद एक चीज मुझे ऐसा लगता है कि जैसे रात में मान लीजिए कि कभी भी आपको ऐसा लगे कि अब मेरा पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, तो आप यहाँ पर क्या करो कि जो भी आपकी सक्सेस है ना, इसको इमेजिन करना यहाँ पर शुरू कर दो, है ना, कि मैं यहाँ पर क्या है कि मैं बोर्ड एग्जामिनेशन में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा हूं, मैंने cuet एग्जामिनेशन क्लियर कर दिया, मैंने कोई दूसरा कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन क्लियर कर दिया, उसकी ट्रेनिंग के लिए चला गया, वहां पर मेरा पासिंग आउट हो रहा है, है ना, फिर मेरे घर वाले बहुत प्राउड फील कर रहे हैं, मेरे रिलेटिव्स जो है उनको बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। आप इनको इमेजिन करोगे, आपको अच्छा लगेगा, आपको यहाँ पर मोटिवेशन मिलेगा कि चलो ठीक है थोड़ी देर और पढ़ाई कर लेते हैं, और थोड़ी देर और पढ़ाई करना, फिर उसके बाद अगर कोई प्रॉब्लम आएगी सेम थिंग आपको रिपीट करनी, इस बार कुछ दूसरा यहाँ पर सोच लो आप, है ना, कि मेरी जॉब लग जाएगी, फिर मेरी शादी होगी, किसके साथ होगी, किसी भी तरीके से आप इमेजिन कर सकते हो, तो वो आपके लिए एक मोटिवेशनल फैक्टर होगा जो आपको पढ़ने के लिए आगे बढ़ाएगा। उसके बाद ये ध्यान रखना, फाइनली मैं यहाँ पर ये रिकमेंड करूंगा कि मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता हूं कि आप पूरी रात जगकर पढ़ाई करो, फिर भी मैंने कुछ तरीके आपको बता दिए जिससे आप थोड़ा लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए पढ़ सकते हो। आपकी स्टडीज और आपकी जो स्लीप है, आपका जो रेस्ट है, उसके बीच में प्रॉपर बैलेंस बहुत जरूरी है। अगर ये प्रॉपर बैलेंस नहीं होगा तो बड़ी प्रॉब्लम यहां पर हो जाएगी। आप ये मान लीजिए कि बीमार पड़ सकते हो, क्रूशियल टाइम पर बीमार पड़ना जो है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है और इसकी वजह से आपके रिजल्ट के ऊपर भी इंपैक्ट यहां पर पड़ सकता है। उसके बाद यहां पर जो चीजें बताई गई, कई सारे सॉल्यूशंस हैं। सॉल्यूशंस का मतलब जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो, 40 मिनट पढ़ाई करो, 10 मिनट ब्रेक करो, 50 मिनट्स पढ़ाई करो, 10 मिनट ब्रेक करो, है ना। फिर उसके बाद थोड़ी सी अपनी हॉबीज को परस्यू करो, थोड़ा पार्क वगैरह में घुमाओ, अपने दोस्तों के साथ बात कर लो। जितना आप प्रेशर कम लोगे, जितना आप अपने आप को खुश रखोगे, उतना अच्छा रिजल्ट जो है वो आपको मिलेगा। तो इसीलिए यहां पर क्या बोला गया है कि जो यहाँ पर जो सबसे इफेक्टिव STUDY STRATEGIES यहाँ पर होती हैं, जो पॉसिबल होती हैं, ऐसा टाइम टेबल नहीं बनाना चाहिए जिसको फॉलो करना ही बहुत मुश्किल काम है, वो सब चीजें नहीं करनी है। हमें कोशिश करनी है कि हम इफेक्टिव स्ट्रेटेजी को यहाँ पर फॉलो करें और उसके बेसिस पे हम अपना पूरा का पूरा जो मेथड है अपनी पढ़ाई उसको आगे कंटिन्यू करें। तो ये था पूरा का पूरा सेशन। तो पॉसिबल है, लेकिन वो लॉन्ग ड्यूरेशन में जो है वो चीजें आपको पॉसिबल देखने को नहीं मिलेंगी। तो इससे अच्छा है कि हम अपनी हेल्थ और अपनी पढ़ाई के बीच में एक प्रॉपर बैलेंस यहाँ पर एस्टेब्लिश करें। कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा आपका क्या ओपिनियन है इस सेशन को देखकर। मैं जानना चाहूंगा अपने प्यारे स्टूडेंट्स का भी ओपिनियन, ताकि मैं भी कुछ सारी चीजें आप लोगों से भी यहाँ पर सीख सकूं। So guys, this is all about today's session. आप किसी भी तरीके के कोर्स यहाँ पर हमारे साथ प्रैक्टिस करना चाहते हैं, क्रैश कोर्स है, है ना, ईयर लॉन्ग जो कोर्स आपको देखने को मिलेंगे, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। सबसे ज्यादा डिस्काउंट कोड जो आपको देखने को मिलेगा वो मेरे कोड को यूज करने से मिलेगा, है ना। तो आप लोग बॉन्ड जो कोड है उसको जरूर यूज करें और अपनी फुल फ्लेज में जो अपनी प्रिपरेशन है उसको यहाँ पर शुरू करें। So guys, this is all about today's session. Next session में एक नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।